हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूँ आप सबका how to studio में, जहाँ पे मैं आपके हर प्रॉब्लम को तीन मिनट में सॉल्व कर देता हूँ। तो चलिए दोस्तों, क्या आप अपने whatsapp पे बैकग्राउंड या फिर wallpaper बदलना चाहते हैं और अपना मन पसंदीदा फ़ोटो अपने बैकग्राउंड में लगाना चाहते हैं? तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बनाया है। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से आप whatsapp में कुछ सेटिंग्स करके केवल दो स्टेप में अपना बैकग्राउंड बदल सकते हैं। इसलिए आपने सबसे पहले जाना है अपने whatsapp में। तो चलिए यहाँ पे मैं अपना whatsapp ओपन कर देता हूँ। ओपन करने के बाद आपको टॉप में राइट साइड में सर्च बार के साइड में तीन डॉट्स दिखाई दे रहे होंगे, यहाँ पे आपने सिंपली टैप कर देना है। उसके बाद आपने जाना है सेटिंग्स में। सेटिंग में टैप करने के बाद आपके सामने एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपने जाना है दूसरे ऑप्शन चैट्स में, जिसके नीचे लिखा है थीम्स wallpaper और चैट हिस्ट्री, जहाँ से आप अपने wallpaper को चेंज कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे टैप कर देता हूँ। टैप करने के बाद जैसे कि आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा दूसरा ऑप्शन वॉलपेपर्स करके है, सिंपली आपने यहाँ पे टैप कर देना है। यहाँ पे आपको एक इमेज दिखाई दे रही होगी जहाँ पे आपका whatsapp का डिफ़ॉल्ट बैकग्राउंड ऑलरेडी सिलेक्टेड है। अब हम क्लिक करते हैं चेंज पे। चेंज पे क्लिक करने के बाद जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे आपके सामने चार कॉलम आ गए हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आप अपने मन पसंदीदा wallpaper को सिलेक्ट कर सकते हो। जब आप ब्राइट पे क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरह के वॉलपेपर्स आपको यहाँ पे दिखाई दे रहे होंगे। उसी तरह से जब आप डार्क पे क्लिक करोगे तो डार्क मोड वाले वॉलपेपर्स आपको यहाँ पे सिलेक्ट दिखाई दे रहे होंगे। उसी तरह से अगर आप डिफ़ॉल्ट wallpaper की तरह ही wallpaper चाहते हो तो आपको यहाँ पे डिफरेंट कलर्स भी मिल जाते हैं। और अगर आप चाहते हो कि आपका मन पसंदीदा फ़ोटो जो आपने क्लिक किया है अपने मोबाइल से, अगर वो whatsapp के बैकग्राउंड में आए तो आप यहाँ से अपने गैलरी में से जो कोई भी फ़ोटो आप सिलेक्ट करना चाहते हो सिलेक्ट कर सकते हो। एग्जाम्पल के तौर पर मैं यहाँ पे चलता हूँ ब्राइट पे, और ब्राइट पे जाने के बाद मैं कुछ इस इमेज को सिलेक्ट कर देता हूँ। इस इमेज को सिलेक्ट करने के बाद नीचे आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा सेट wllpaper करके, आपने सिंपली यहाँ पे क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक कर देते हो ऊपर वाले इमेज का बैकग्राउंड हमने जो इमेज सेलेक्ट की थी उसमें चेंज हो गया है। अब हमें सिंपली बैक जाना है। दोस्तों इस तरह से हमने हमारा बैकग्राउंड चेंज कर दिया है। अब चलिए मैं किसी पे टैप कर देता हूँ। टैप करने के बाद जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे हमारा बैकग्राउंड उसी बैकग्राउंड में चेंज हो गया है। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आप अपने whatsapp का बैकग्राउंड चेंज कर सकते हैं। आशा करता हूँ दोस्तों इस वीडियो को देखने के बाद आपका भी प्रॉब्लम सॉल्व हो गया होगा। आपको ये वीडियो कैसे लगा मुझे जरूर कमेंट सेक्शन में लिख के बताइएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। मैं इसी तरह की डेली इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपके लिए लेकर आता रहता हूँ। तो मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम।